डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा।
की।
दर्शकों आपके क्योंकि आपकी तालियाँ और आपके लाइक्स जो होते हैं ना, वो हमारे लिए एक तरह से अमृत हैं।
आपने देखा होगा सीआईडी सीरियल जो कि इस टाइम का बहुत ही फेमस सीरियल है, उसमें भी रोल कर चुके हैं और बहुत सारे सांस्कृतिक जो नाटक होते हैं उसमें भी रोल कर चुके हैं और साथ ही साथ ये राष्ट्रपति अवार्ड भी ले चुके हैं, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री से भी पुरस्कार ले चुके हैं। तो जानते हैं इनके जीवन के बारे में कि किस तरीके से इन्होंने इस छोटी सी उम्र में इतना बड़ा मुकाम हासिल किया। तो हम मिलवाने जा रहे हैं आपको भरत शर्मा जी से, जो कि रुड़की शहर के निवासी हैं। किस तरीके से इन्होंने अपने सपनों को पूरा किया और किस तरीके से ये उस मुकाम तक पहुँचे हैं। नमस्कार भरत जी।
नमस्कार, सबसे पहले तो संदीप भाई मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि आप हमेशा युवाओं को आगे बढ़ाते हैं और उनको प्रोत्साहित देते हैं। और जैसे आपने मेरे से एक प्रश्न किया कि कैसे मैं वहाँ तक पहुँचा हूँ, तो मैं बचपन से ही टीवी का बड़ा शौकीन था, देखता था मैं टीवी को, तो मैं सोचा कि यार ये जो चीज़ टीवी के पर्दे के अंदर जो करते हैं, क्या ये हम इसके अंदर जाके कर सकते थे? उस टाइम तो इतना मुझे ज्ञान नहीं था। फिर जैसे ज्ञान बढ़ता रहा तो पता चला कि हाँ, इसके लिए बोलना, सबसे पहले बोलना और कैसे कैमरे को फेस करना, ये सब चीज़ आनी चाहिए। तो ये एक प्रोसेस होता है हर चीज़ का। तो मैंने मास मीडिया ज्वाइन किया, S G R P G college को मैंने ज्वाइन किया, तो मैंने वहाँ मास मीडिया किया। उसके बाद फिर मेरी मुलाकात मेरे एक मित्र हैं, बहुत ही ख़ास हैं, जिनका मैं नाम लेना चाहता हूँ, नीरज चौधरी। वो मुंबई में थे, तो उन्होंने मुझे मौका दिया। उन्होंने बोला कि आप मुंबई आओ यहाँ पे और अपनी जो प्रतिभा आपके अंदर जो छुपी हुई है उसको प्रतिभा को आप दिखाएं। तो फिर उन्होंने मुझे पूरा पूरा मुंबई दिखाया। फिर वो मुझे स्टूडियो ले गए, गोरेगांव ले गए और भी क्या नाम महबूब स्टूडियो, सब चीज़ें ले गए। तो मैंने कहा कि कैसे करते हैं, तो उन्होंने मेरे को लिंक्स दिए कि आप ऐसे जाएं, ऑडिशंस दें।
भरत जी, अभी आपने बताया है कि मास कम्युनिकेशन यानी कि जर्नलिज्म की तरफ, लेकिन जर्नलिज्म से आप एकदम से फिल्म इंडस्ट्री में, सीरियल इंडस्ट्री में जंप करें, क्या मतलब किस तरीके से रहा आपका सफ़र?
और जर्नलिज्म सफ़र में बहुत उतार और चढ़ाव रहे, क्योंकि कई बार क्या होता है, आप जाते हैं, आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं करता और आप जाते हैं कि जैसे, क्योंकि हमारा तो बैकग्राउंड जीरो से था, क्योंकि हमारा कोई बैकग्राउंड नहीं है, जीरो है। तो उसके बाद फिर आपको वो सफ़र करना, तो उसमें जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं, ऊपर नीचे आते हैं, लेकिन उस पड़ाव को कहते हैं, जैसे मैंने जब मैं बॉम्बे गया तो मैंने लहरों को देखा कि अगर आपको लहरों को चीरना है तो आपको उसके सामने खड़ा होना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको झुकना पड़ेगा। जब लहरें जाती हैं तो फिर आप खड़े होते हो, फिर दोबारा लहरें आती हैं, खड़े होते हो। इस तरह से आपके जीवन में इतने उतार और चढ़ाव आते हैं, आप उसमें डट डट के रहें तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो मैंने छोटे छोटे ऑडिशन दिए, थिएटर्स मैंने वहाँ पे ज्वाइन किए, अपना आपको ब्रश किया, लगातार कोई भी टीवी सीरियल देखता था या थिएटर जाता था, मैं वहाँ पे पृथ्वीराज कैफ़े में जाता था, सब लोगों से मिलता था, अपनी प्रतिभा को दिखाता था। जू बीच में मैं रहता था, वहाँ पे मैं जिम्नास्टिक करता था, हर चीज़ देखता था। तो फिर मुझे ऐसे मिलते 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 फिर मुझे सीआईडी का रोल मिला और वहाँ से मेरी
कितने साल का स्ट्रगल के बाद आपको सीआईडी का रोल मिला?
मेरे को कम से कम तीन चार साल लग गए थे मुझे वहाँ तक पहुँचने में। हाँ, मैंने मास कम्युनिकेशन किया, फिर मैं वहाँ गया। सबसे पहले तो मुंबई एक बहुत बड़ा महानगर है और हर एक को लगता है कि जाते हैं वहाँ पे हम हीरो बन जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि वहाँ पे आप जाओगे तो आप देखोगे कि आप जैसे लाखों युवा वहाँ पे आते हैं डेली और वहाँ पे आते हैं अपने सपनों को साकार करने के लिए। लेकिन सपने कहीं लोगों के ही साकार हो पाते हैं जिनके जिनकी सपनों में दृढ़ता होती है, निश्चितता होती है कि जिनको लगता है कि हाँ मुझे कुछ करना है, मुझे जाना नहीं है वापस जब तक मैं कुछ नहीं करूँगा। तो यही मेरे पास रहा। और ये भी क्या ज़रा मेरे माँ बाप उन्होंने मुझे सपोर्ट किया, मेरी वाइफ उन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया, मेरे बड़े भैया उन्होंने सपोर्ट किया, और मेरे जितने फ्रेंड्स थे वो हमेशा फेसबुक में देखते थे और कहते थे भरत कुछ करके आना, ऐसे मत आना। तो वो एक ऊर्जा रहती थी। या कुछ संदीप भाई भी हम हमारे से इतने जुड़े रहते थे, कहते थे कि भाई तुम वहाँ पहुँचो तो बस कुछ करके आना, वो ना आना। तो आपका भी मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि ये चीज़ राकेश भाई हमारे।
देखिए भरत, अब यहाँ पे सवाल बनता है कि हम लोग यहाँ पे थे, जैसे आपने मेरा भी नाम लिया है कि संदीप भाई इंकरेज करते थे कि कुछ करके आना, लेकिन वहाँ पे आप अकेले थे और रुड़की शहर एक छोटा सा शहर है और बॉम्बे है महानगर, तो बहुत सारी चीज़ें उतार चढ़ाव देखने को मिली है।
जी। जी। मान
जैसे कि अभी यहाँ पे बहुत सस्ता है, कोई भी इवन खाने की चीज़ ले लीजिए आप, बहुत सस्ती है, लेकिन वहाँ पे रेंट का मकान है वो भी महंगा है, खाने की चीज़ें हैं वो भी महंगी है, बहुत सारी। तो इन परिस्थितियों में कैसे, किस तरीके से सर्वाइव किया आपने?
जैसे मैंने मास कम्युनिकेशन कंप्लीट किया, उसके बाद मैंने सीधा ना मैंने जॉब को ज्वाइन किया, क्योंकि मेरा जो दृश्य था वो ये था कि अगर मैं वहाँ पे जाता हूँ, जैसे मेरे फ्रेंड्स ने मुझे बुलाया तो वो मुझे बुला सकते हैं, अपने यहाँ रुका सकते हैं, लेकिन लंबे तरह से मुझे जीने के लिए कुछ ना कुछ चाहिए और वो चाहिए पैसे। और इसलिए मैं पहले मैंने दो तीन साल मैंने जॉब करी, लेकिन मेरा टारगेट था कि मुझे बॉम्बे जाना है। तो दो तीन साल मैंने अपने फाइनेंशियली अपने आप को स्ट्रॉन्ग किया ताकि मैं किसी के ऊपर डिपेंड ना रह पाऊँ। तो मैंने वो तीन चार साल मैंने अच्छे पैसे कमाए, कभी खर्च नहीं किया, क्योंकि मेरे माँ बाप इतने अच्छे थे, कहते कि भाई तू अपने पास रख। और जब मैं बहुत परिपुक्त हो गया था और मेरे बड़े भैया ने भी, भी सपोर्ट किया, अर्जुन शर्मा जी ने, और उन्होंने मुझे सपोर्ट किया कि बेटा जो भी तुझे पैसे चाहिए तो मैं तुझे दे सकता हूँ। तो मैं फाइनेंशियली में थोड़ा होके गया, फिर मैंने वहाँ पर रूम लिया और मैंने वहाँ पर सबसे आगे पहले राशन भर दिया, क्योंकि आदमी क्या करता घूमता फिरता राशन नहीं होता था उसके पास कि क्या खाएगा क्या करेगा। तो कपड़े मेरे पास थे, मैंने राशन लिया और मैं जो मेरा टारगेट था मैं उसके पास चलता चले गया। और आप कभी भी जाएँ तो ऐसे मत जाएँ कि अब वो टाइम नहीं रहा है। मैं आपको फ्रेंकली बोलता हूँ, ये शाहरुख खान वाला, अक्षय कुमार वाला टाइम नहीं रहा कि आप जाएंगे सड़कों में सोएंगे, आप ऊपर तारे में देखेंगे कहेंगे मैं मुंबई में राज करूँगा। अब वो समय नहीं रहा, अब समय बहुत चेंज हो गया। अब आपको वहाँ रहना पड़ेगा। जब आप अच्छा नहीं खा पाओगे, अच्छी नींद नहीं ले पाओगे, अच्छा अच्छे विचार कैसे आएंगे, आप अच्छा कैसे कर पाओगे, आप वहीं पे भटक जाओगे। तो इस, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको फाइनेंशियली स्ट्रांग होना पड़ेगा।
तो चाह के आप वहाँ पे जॉब भी कर सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, जॉब कर सकते हो, नाइट की जॉब कर सकते हो, जैसे आप कॉल सेंटर जॉब कर सकते हो, किसी चीज़ मतलब आप फाइनेंशियली थोड़ा सा करके जाएगी। अब देखो टू बी फ्रैंकली ये नहीं कि आप खाली चले गए अपने टिकट काटा और मुंबई चले गए और आप सोचा मैं अपने सपनों से रहा हूँ। वही लोग होते हैं, बहुत लोग होते हैं वापस आ जाते हैं। अब आपका दौर बहुत तेज़ और बहुत फास्ट दौर है संदीप भाई, अब वो फाइनेंशियली आपको स्ट्रांग होना ही पड़ेगा। तो वो मैंने पहले सोचा कि अगर मान लो मैं मेरे पास पैसे नहीं हुए तो मैं क्या करूँगा, मैं फिर वही बैग लेके वापस आऊँगा और फिर लोग मेरे पे हंसेंगे। तो वो चीज़ को मैं पहले ही लेके चले चल चुका था कि मैं फाइनेंशियली स्ट्रांग होके जाऊंगा। तो मैं हुआ और बाकी मैंने घर वालों को बोला था, घर वाले के घर वालों को बड़ा सपोर्ट रहा कि कोई दिक्कत नहीं है। और बड़े भैया अर्जुन जैसे शर्मा, मैंने उनका नाम लिया है बड़े भैया के, क्योंकि वो भी मेरे लिए भगवान जैसे हैं, उन्होंने मेरा बहुत सपोर्ट किया। कह रहा कि बेटा फाइनेंशियली तू सपोर्ट ना कर, तू अपने लक्ष्य को देख, अगर पैसे की तो कोई भी कमी हो मुझे बताना, मैं तेरे अकाउंट में डाल दूंगा। लेकिन मैंने भैया से इतने पैसे नहीं लिए, भैया ने मुझे तब भी डाल दिए थे एक बैक हैंड के लिए, क्योंकि पैसे रहते हैं तो आदमी कर पाता है वो चीज़। तो उसी वजह से मैं मैंने जिम ज्वाइन किया, वहाँ पर गोल्ड जिम ज्वाइन किया, मैंने वहाँ पर सर्टिफाइड कोर्स किया एक साल का। मैं जहाँ पे सेलिब्रिटीज़ जाते थे मैं वहाँ जिम करता था संदीप भाई। मैं बांद्रा में रहा हूँ जहाँ पे रेंट भी बहुत ज़्यादा था कि ताकि मैं उस राउंड सर्कल में रहूँ। मैं मैंने क्लब्स ज्वाइन किए, तो ये मैं सब किस तरह कर पाया कि जी, मैं, मैं मैंने वहाँ भूमिका बनाई है, क्योंकि आपको कुछ कार्य करना है जिस किसी क्षेत्र में तो आपको उसके इर्द गिर्द रहना पड़ेगा।
यानी कि आपने वही भूमिका बनाई है।
अब मैं पृथ्वीराज थिएटर की बात बताता हूँ, अगर पृथ्वीराज थिएटर आप जाओगे तो वहाँ पे सौ रुपये की चाय और आपका पराठा है, तो आप वो कैसे कर पाओगे अगर आप आपके पास पैसे नहीं। तो आप वहाँ बैठोगे तो आप आप वहाँ बैठोगे, वेट करोगे तो वहाँ चीज़ें मिलती हैं आपको। कई बार थिएटर के शोज़ भी देखने पड़ते हैं तो उसके लिए भी आपको पैसे चाहिए जू में। और वो तो आपको पता ही कि वहाँ रहना सबसे ज़्यादा महंगा होता है संदीप भाई, क्योंकि वहाँ पर आपको डिपॉजिट देना पड़ता है, सिक्स सिक्स मंथ का डिपॉजिट देना पड़ता है। और आपको फिर कन्वेंस है, कन्वेंस तो वहाँ सस्ता है। अगर आप, मैंने लोकल वहाँ पे अच्छा लिया, लोकल दस रुपये में कहीं भी जा सकते थे आप, अप डाउन कर सकते थे, लेकिन तब भी आपका फूडिंग तीन टाइम का तो आपको खाना ही पड़ेगा।
भरत, सीआईडी के बाद और किन किन सीरियलों में या किसी मूवी में?
मैंने क्राइम पेट्रोल में किया, मैंने सावधान इंडिया में किया, और उसके बाद मैंने वॉक्सवैगन का ऐड किया, फिर एक मुत्तू का ऐड था, फिर मैंने वो अमिताभ जी के साथ भी किया था। और उसके बाद फिर मुझे ऑफ़र आया था राष्ट्रीय रंगशाला का, तो फिर मैं यहाँ पे मेरी शुरुआत हुई दो हज़ार बीस में। फिर दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, आज लगातार चार साल हो गए मुझे वहाँ जाते हुए। तो मैं लगातार चार साल से मैं वहाँ पर करा। फिर मैंने इवेंट किए किंगफिशर के, तो ये चीज़ें मैं करता रहा, मैं उस चीज़ में घुसा रहा। मैंने कहा कि मुझे, और मैंने किसी चीज़ को ना नहीं कहा। आपको बस एक चीज़ सीखनी है, अगर आप मुंबई में जाते हो तो आपको पैसा देना नहीं है, आपको पैसा लेना है।
भरत, अभी आपने नाम लिया राष्ट्रपति रंगशाला का, तो अगर जो देखा जाए सीरियल इंडस्ट्री और फिल्म इंडस्ट्री और रंगशाला एक बहुत अलग से डिफरेंट सा हो गया, तो किस तरीके से आपने रंगशाला में अपनी प्रतिभा को निखारा?
जी।
ये मेरी मुंबई में मेरी मुलाकात हुई थी जिनका नाम सोनू पोद्दार है और नीरज चौधरी जिन्होंने मुझे वहाँ बुलाया था, उनका बड़ा सपोर्ट रहा नीरज भाई का। तो नीरज भाई ने और सोनू भाई ने मुझे बताया कि ये ऐसे यहाँ पे रंगशाला का कैंप लगता है, जो रिपब्लिक डे जो आप देखते हो दो घंटे का तीन घंटे का, उसके पीछे की जो बड़ी मेहनत होती है वो दो तीन चार पाँच महीने पहले होती है और जब टैबलॉक्स बनते हैं वो तो बहुत पहले बनते हैं। तो उसकी जो, क्योंकि हमारा ये क्या शक्ति प्रदर्शन है और संस्कृति का प्रदर्शन है, पूरा विश्व देखता है, तो आप उसके पार्ट हो पाएँगे क्योंकि आप में डिसिप्लिन है। क्योंकि आदमी को डिसिप्लिन होना बहुत ज़रूरी है कि आपने, आपको किसने टाइम दिया तो आप उस टाइम के ऑन टाइम आप उसके ऊपर पहुँचें, अपनी बात अगर आपने बोली है तो उस बात को आप उस बात का लोहा मनवाएँ कि हाँ मेरी बात बिल्कुल सही है, अगर आप सही हो तो। तो वो चीज़ मैंने रखी। तो उसके बाद फिर मेरा वहाँ पे मैंने ऑडिशन दिया, ऑडिशन दिया तो एक मैंने राउंड पार किया, तो उसमें तीन चार राउंड्स होते हैं, फिर स्क्रीनिंग होती है, तो मैं पास करता गया करता गया। तो फिर मेरा वहाँ से वो संदेश आया कि आप रंगशाला के लिए एक जो फाइनल ऑडिशन है उसके लिए आप तैयार हैं। तो फिर मैं गया, तो मेरा वहाँ पे फिर वो सिलेक्शन हुआ, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। और पहली बार फिर मैं जब राष्ट्रपति जी से सम्मानित हुआ।
भरत, बात करेंगे अभी संस्कृति की बात आ गई है। सीरियल इंडस्ट्री में भी आप रहे और फिल्म इंडस्ट्री में भी रहे हैं, और कहीं ना कहीं अगर जो संस्कृति की बात करें, रंगशाला की बात करें, तो आज की जो संस्कृति है, जो सीरियल होते हैं, अभी आप फेसबुक ही उठा लीजिए कि हम खोलते हैं कहीं सविता भाभी है और कहीं बहुत सारी मूवी ऐसी भी है कि जो अश्लील अश्लीलता परोसती है, तो क्या ये ठीक है या गलत है?
सबसे पहले मुझे ये चीज़ बोलनी है कि अश्लीलता सौ में से माइनस वन भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम अपने जो छोटों को क्या परोसते हैं वो चीज़ वो लोग बहुत जल्दी कैच कर देते हैं। क्योंकि एक वाइट माइंड होता है, एक ब्लैक होता है, तो लोग बाग वाइट को छोड़ के ब्लैक एकदम से कैच कर लेते हैं, क्योंकि वो वो जब देखते हैं, क्योंकि वो देखना चाहते हैं कुछ और, वो वो चले जाते हैं कहीं और है। बहुत लोग मैं टू बी फ्रैंकली बोलता हूँ कि यार ये चीज़ें अश्लीलता अच्छी नहीं होती है, ये हमारी संस्कृति का पार्ट ही नहीं है। हमारी संस्कृति तो इसलिए जाना जाता है क्योंकि हम लोग, हमारे वैवाहिक जीवन क्यों इतना अच्छा होता है, क्योंकि हम उस संस्कृति से बंधे हुए हैं। आप विदेश के वेस्टर्न आप वैवाहिक कल्चर देख लीजिए और हमारे देख लीजिए, तो वहाँ के उनको कोई मतलब ही नहीं पति देव क्या है या पति पत्नी हमारी जो देवी है वो क्या है। हमारे वहाँ पे बल्कि विदेश से लोग आते हैं यहाँ पे शादी करने के लिए कि हमारा रिलेशनशिप लंबा हो, अच्छा हो। तो हम संस्कृति के इतने धरोहर के इतने धनी हैं हम लोग कि ऐसा मुझे लग रहा है विश्व में ऐसा देश, भारत जैसा देश कोई होने का नहीं, क्योंकि हमारे खाना और हमारा पहन सहन रहन सहन जो है वो इतना अच्छा है कि विश्व में कोई इस चीज़ के टक्कर नहीं ले सकता। मैं मैं प्राउड करता हूँ कि यार मैं एक इंडियन हूँ और इतना मुझे इतना अच्छा लगता है। और जब मैं रंगशाला मेरे जाने का यही था, अभी मैंने फ्यूज़न किया सर, तो उसमें बीस अलग अलग प्रांत के लोग थे, तो मुझे उनको जानने का मौका मिला, क्योंकि एक बार कई लोग फाइनेंशियली नहीं जा पाते। अब वहाँ पे आंध्र प्रदेश के भी लोग थे, वहाँ पे कर्नाटका के भी थे, वहाँ पे केरला के भी थे, वहाँ छत्तीसगढ़ के भी थे, झारखंड के भी थे, उत्तर और क्या नाम अपना जम्मू कश्मीर के थे, लद्दाख के थे। तो वो एक जो रंगशाला कैंप है वो उसमें रंग होते हैं ना, जैसे गुलदस्ता होता है, आप गुलदस्ता देखते हैं ना, तो वो हम जो एक फूल थे सब, वो फूल मिलके एक गुलदस्ता बने जो हमने मोदी जी के सामने प्रस्तुत किया था, अपने लोगों ने प्रस्तुति देखी थी। तो, तो इस तरह से वो जानने को मिलता है। तो संस्कृति के ऊपर ज़्यादा गौर किया। और आपने देखा संदीप भाई, आप भी एक कुछ आगे चलाना चाह रहे हैं तो उस चीज़ का मेरे को हमेशा आपका सपोर्ट रहेगा और आपको भी मेरा है कि ये संस्कृति जो है ना, ये हमें दिखानी है कि हम किस चीज़ के धरोहर के, किस चीज़ के वो। अश्लीलता तो क्या है, अश्लीलता तो कोई भी, ये तो हमारा, मैं तो इसके
लेकिन अगर तो देखा जाए तो इंडिया जो हमारी भारतीय संस्कृति बोली जाती है, लेकिन कहीं ना कहीं आज के टाइम पे भारत में वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा प्राथमिकता दी जा रही है। अब वेस्टर्न कल्चर की तरफ ही भाग रहे हैं, वही ड्रेस हैं और उसी तरीके से चल रहे हैं। तो इसे कहाँ तक आप सही मानते हैं और कहाँ तक गलत मानते हैं, क्योंकि आप भी एक युवा हैं।
जी, मैं ये सबसे पहले बोलता हूँ कि जो अपनी चीज़ है ना, अब मैं देखता हूँ जैसे पंजाबी लोग होते हैं, वो पंजाबी बोलते हैं कभी शर्म ही नहीं मानते।
हम्म।
और भी प्रांत के लोग होते हैं वो अपनी भाषा बोलते शर्माते नहीं हैं। तो यार जब हिंदुस्तान की हिंदी भाषा है, मातृभाषा है, तो हमें उससे पहले बोलना चाहिए। मानते हैं वो अच्छी बात है कि आपके बच्चों को इंग्लिश बोलना आता है, लेकिन आपको ये नहीं लगना चाहिए कोई आजकल क्या होता है संदीप भाई, किसी को इंग्लिश नहीं आती तो उसको ओछा मान लेते हैं कि यार तुम्हें इंग्लिश नहीं आती। यार इंग्लिश का क्या मतलब है?
हम्म।
ऐसे तो उनको जो अंग्रेज लोग हैं उनको भी हिंदी नहीं आती, तो हम क्या उनके ऊपर हंसें?
हम्म।
भाई वो भी कोशिश करते हैं यहाँ पे इंग्लिश बोलने की कोशिश। जब हम यहाँ पे हैं, अच्छी बात है, एक एडिशनल आपको कोई चीज़ इंग्लिश आती है तो बहुत अच्छी बात है। आज गोविंदा जी हैं, वो कभी इतना वो नहीं बोलते, सीखा उन्होंने, अच्छी बात है। बड़े बड़े कलाकार हैं जो आप पहले इंडस्ट्री में देखिए, धर्मेंद्र सर, शत्रुघ्न, ये कौन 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 इंग्लिश बोला, कोई भी नहीं बोलता था। आज आज वो सीखे हैं, सब बोल रहे हैं, अच्छी बात है ये बात। लेकिन सबसे पहले हिंदी को प्रायोरिटी दें तो वो अच्छी अच्छी रहती है हमारे, मेरे हिसाब से वो।
भरत जी, आपको राष्ट्रपति अवार्ड भी मिला है और प्रधानमंत्री से भी सम्मानित हुए हैं, और यहाँ तक कि उत्तराखंड में भी आप बहुत ज़्यादा प्रचलित हो रहे हैं।
जी जी।
खासतौर से हमारे रुड़की शहर के लिए तो आप अनभिज्ञ हैं नहीं, क्योंकि आपको हर कोई जानता है। तो इन सब चीज़ों का श्रेय किसे देना चाहेंगे आप?
तो सबसे पहले श्रेय संदीप भाई मैं देता हूँ अपने माता पिताजी को, कि जो मेरे माता पिताजी ना, उन्होंने जो मुझे गुण दिए हैं, तो उन्हीं गुण के से क्यों मेरे पिताजी बोलते थे कि बेटा मेरा अगर तू नाम रोशन नहीं करता तो नीचे भी मत करना, लेकिन उनकी कड़ी मेहनत देख के और मेरे जो पिताजी हैं और जो मेरे भाई हैं जो इतनी कड़ी मेहनत करते हैं, कई बार वो विफल हो गए, आज इतने अच्छे सफल हुए हैं। आप संदीप भाई जानते ही हैं अर्जुन शर्मा जी को। और मेरी वाइफ, उन मैं शादी के बाद ज़्यादा सफल हुआ। लोग बोलते हैं कि शादी के बाद ज़्यादा लोग आज सफल नहीं होते, मैं तो शादी के बाद ज़्यादा।
हम्म। यानी कि कहीं ना कहीं आपके ऊपर कहावत फिर बैठी है कि एक कामयाब आदमी के पीछे औरत का हाथ।
हाँ बिल्कुल, औरत का हाथ है, सबसे पहले मेरी माँ का हाथ है, मेरी वाइफ का हाथ है, मेरी बहनों का हाथ है। तो ये ये मतलब, और सबसे पहले मैं मित्र लोगों को नहीं भूल सकता। जो मेरे मित्र हैं ना, वो भी इतने अच्छे हैं क्योंकि कहते हैं ना कि कंपनी डज इफेक्ट, इंग्लिश में एक कहावत बोलते हैं ना, तो वो चीज़ को मैं बड़ा रखता हूँ कि आपकी जो संगत होती है ना, वो आपको रंगत में लाती है कि आपको वो खिल के दिखाती है कि आप किस तरह से करते हो। जैसे आपकी संगत होगी, अब मेरी संगत बड़ी अच्छी रही तो संगत का भी बड़ा ख्याल रखना चाहिए कि आदमी को चूज़ करना चाहिए कैसे आपके मित्र हैं और क्या चीज़ है। तो उनका भी बड़ा सपोर्ट रहा, गुरुजनों का बड़ा सपोर्ट रहा। मास कम्युनिकेशन सीखा तो वहाँ पे डॉक्टर आशीष कुलश्रेष्ठ रहे, उन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया।
मेरे दोस्त है नीरज चौधरी, उन्होंने मुझे सिखाया, सोनू पोद्दार जी उन्होंने सिखाया, बहुत मेरे मित्र हैं उन्होंने मुझे बहुत चीज़ सिखाया, और मेरे साथ मेरे फ्रेंड लोग रहे उन्होंने मुझे बहुत चीज़ें सिखाई है। हमेशा मेरे को बोला है, मतलब मेरे एकदम से रीढ़ की हड्डी की तरह बन के रहे, मेरा बैकबोन बन के रहे कि, कि भरत वापस मत आना, अच्छी तरह से करके आना, तो वो चीज़ रहती है।
भरत, एक सवाल और बनता है क्योंकि यूथ हो आप, एक युवा हो और बहुत ही कम उम्र है आपकी, क्या संदेश देना चाहेंगे हमारे भारत के युवाओं को? क्योंकि अगर तो देखा जाए तो युवा, आज का युवा जो है वो बहुत जल्दी थक हार के बैठ जाता है और कहीं ना कहीं नशे का सहारा लेता है, और नशे का सहारा लेता है तो कहीं ना कहीं क्राइम की तरफ भी बढ़ता है। तो क्या संदेश दे, देना चाहेंगे उन युवाओं को? और चाहते तो आप भी थक के रुक सकते थे, आप भी नशे का सहारा ले सकते थे, क्योंकि आजकल के जो हमारे भारत के युवा हैं वो अपनी मंजिल को तय करते करते थक जाते हैं और नशे का सहारा लेते हैं, और नशे का जब सहारा लेते हैं तो कहीं ना कहीं क्राइम को भी बढ़ावा देते हैं। क्या संदेश देना चाहेंगे उन युवाओं को?
मैं सब युवा से कहता हूँ कि जो नशा आपको करना है ना, तो नशा करो सेहत का, नशा करो अच्छी चीज़ का, आप आपके जो सपने उसको साकार करने का नशा करो। ये जो खोखले नशा मत करो कि जैसे आप नशा कर रहे हो तो उससे क्या होता है, उससे आपकी बदनामी होती है, घर वालों की होती है, और आपकी सेहत भी खत्म होती है, और आप जो सोचते हो ना आप उससे बहुत पीछे हो जाते हो। और क्या होता है, ये आप मत सुनना कि आप इंडिविजुअली, आप इंडिविजुअली देखना कि इससे हम देश को भी आगे ले जा रहे हैं। अगर नशा मुक्त देश है तो देश आगे जा रहा है, उसमें हम भी तो योगदान है, क्योंकि कहते हैं ना कि अगर मैं एक एक बूंद से घड़ा भरता है।
लेकिन डिप्रेशन में आके तो नशा करना ही पड़ता है।
अरे सर, डिप्रेशन को डिप्रेशन दे दो ना, डिप्रेशन कैसे आएगा?
हम्म।
डिप्रेशन आप लाओ मत अपने दिमाग में, आप अच्छे फ्रेंड्स बनाओ, अच्छा भोजन लो, जिम जाओ या कुश्ती करो, इतने खेल जो है, देखो मैं इस बात में हरियाणा को इतना अच्छा मानता हूँ कि वहाँ पे हरियाणा में इतना अच्छा खेल करते हैं तो गोल्ड मेडल हमारे यहाँ से भी आ सकते हैं, उत्तराखंड से भी, चार चीज़ें होती हैं। आप उस चीज़ का नशा करो, डिप्रेशन मत करो। डिप्रेशन के लिए आप मेडिटेशन करो, माँ बाप के साथ बैठ के बात करो, दोस्तों के साथ बैठ के बात करो, उनकी सेवा करो, जानवर को प्यार करो, आपको डिप्रेशन कभी आएगा ही नहीं कभी ज़िंदगी में।
लेकिन दूसरा दूसरा कारण माना जाता है प्यार मोहब्बत को भी।
देखो आजकल का प्यार तो बिल्कुल कच्चे घड़े की तरह है, देखते ही प्यार हो जाता है। प्यार ऐसा थोड़ा होता है, प्यार जो होता है दिल से होता है, और लोगों को अपना आप को मजबूत होना चाहिए, और आपका प्यार सफल होगा हर तरीके से। पहले आप उस लायक अपना आप को बनाओ, वो प्यार आपके पास चल के आएगा। जब आप पहले ही कुछ हो नहीं और आप उस प्यार को उतना परोस रहे हो तो आप उसको तो आपको एक्सेप्ट होने की जो मतलब ही नहीं बैठता। मेरे खुद एग्जाम्पल अपने दोस्त के, अपने भाइयों के, वो पहले कामयाब हुए, कामयाब होने के वो रिश्ता मांगने गए तो उनके माँ बाप ने मना ही नहीं किया, क्योंकि भाई पहले वेल सेटल्ड थे, हम भी इस तरह से गए। तो वो चीज़ रहती है भाई, पहले आप आपको मजबूत बनो तो ताकि लोग आपको नो ना कहें कभी ज़िंदगी में। अब आप डिप्रेशन में आ गए कि उसने मुझे मना कर दिया ये, तो ये चीज़ें कच्ची हैं, ये तो इसका मतलब आपका प्यार नहीं है, वो तो एक, एक अट्रैक्शन था, और वो चीज़ मैं मानता हूँ। जैसे आपने कहा ना सीधा, वो तो वो चीज़ माइंड में आपकी वो चीज़, तो इसलिए आप ये कच्चे प्यार नहीं करना चाहिए। तो एक जो एक साधारण, आप भी संदीप भाई इस चीज़ में आपको भी पता है कि किसी चीज़ को करना है तो वो उसके मंजिल तक पहुंचाना चाहिए। उसके लिए क्या हुआ, अपना आप को मजबूत करना जरूरी होता है। अपना आप को उस जगह पे पहुंचाओ कि लोग कहें कि हाँ यार वो बंदा हमें चाहिए था। तो वैसे आप अपने आप को तैयार करो और डिप्रेशन की कोई ज़रूरत ही नहीं, बहुत चीज़ें हैं। आप जब जैसे रात को सोते हो तो सोते हुए आप कोई भी लाफर लाफ्टिंग का कोई भी चैनल देखो उठा के और उस, उसको आप करो तो लाफिंग थेरेपी आपकी हो जाएगी, आराम से सो। माँ बाप के साथ बैठ के बात करो, दिनचर्या की क्या चीज़। आजकल मैं देखता हूँ इतनी होती है, लोग आप मोबाइल लगाते हैं, गर्दन की धु जाती है रात में। अरे मोबाइल को भी थोड़ा रेस्ट दे दो,
हम्म।
मोबाइल को रेस्ट ही नहीं देता, मोबाइल को रेस्ट दे दो कि भाई इतने बजे के बाद मैं तुझे हाथ नहीं लगाऊंगा, अब मैं माँ बापों से बात करूंगा, मैं अपने दोस्त मित्र से बात करूंगा, कुछ अपनी लाफ्टिंग का कुछ देखो, कुछ लाफिंग की चीज़ें देखो, तो उसको देख के सोओगे तो आपको वो नींद आएगी और सुबह आप जल्दी उठोगे और फ्रेश होगे। मॉर्निंग वॉक में जाओ, योगा करो, मेडिटेशन करो, पचास चीज़ें हैं और अच्छी अच्छी बातें करो, अपना विचार करो, जाप करो, कोई ऐसी बात नहीं, डिप्रेशन तो कभी आपको आएगा ही नहीं किसी का।
हम्म।
तो ये चीज़ें मैं मानता हूँ कि युवाओं को इसके प्रति होना चाहिए और सबसे पहले अपनी सेहत बनाओ, क्योंकि हमारे पास सबसे जो बड़ा गहना है वो है सेहत।
हम्म।
अगर संदीप भाई अगर हम अच्छे हैं, स्वस्थ हैं ना, तभी हम माँ बाप को भी दे सकते हैं और देश को भी दे सकते हैं और सबको दे सकते हैं। जब हम स्वस्थ ही नहीं रहेंगे तो हम कैसे देख पाएंगे।
बिल्कुल।
तो इसलिए अपने आप को स्वस्थ बनाएं, अच्छा आहार लें, बढ़िया खाना खाएं, थोड़ा जंक फूड से बचें।
मैं आगे के लिए क्या आपकी योजना है और किस तरीके से आप कॉन्सेप्ट लेके चलेंगे?
अभी दो तीन शॉर्ट्स मूवी हैं, एन एस डी से पास आउट हैं, मेरे मित्र हैं और अरविंद जी और अंकित चंडेल जी हैं, उनके साथ शॉर्ट फिल्म की मेरी बात हुई है, राजन जी के साथ हुई है, सोनू पोद्दार जी हैं उनके साथ हुई है।
हम्म।
तो अभी काफ़ी चार पांच प्रोजेक्ट हैं, हम वो करने जा रहे हैं, तो जल्दी आप देखिए देखिएगा।
तो ये संस्कृति के ऊपर है या कैसे?
हाँ, ये कुछ संस्कृति के ऊपर हैं, कुछ जैसे आप डिप्रेशन के ऊपर भी हमने ये डाला था कि ये युवा शक्ति जो है वो नशे के ऊपर जा रही है, तो वो नशा मुक्ति कैसे करे, तो उसके ऊपर भी एक डॉक्यूमेंट्री है वो हम बना रहे हैं, तो जल्दी आपके सामने प्रस्तुत होगा।
थोड़ा दर्शकों को नाम बताएंगे?
हाँ, ये एक तो कलर ब्लैक था हमारा और एक एक नशा मुक्ति का हमारा एक अभियान है, वो एक उसके ऊपर भी एक शॉर्ट मूवीज़ बननी है और मैं जल्द से जल्द आपको वो बताऊंगा।
कलर ब्लैक का बहुत इंटरेस्टिंग सा थीम है, आ, थोड़ा सा उसका कुछ।
हाँ, ये क्या था, जैसे बच्चे लोग नशा नशा करते हैं तो ये नशा कहाँ से आता है, ये जनरेशन कैच करती है जब हम स्कूल में इलेवन ट्वेल्थ में होते हैं, तो उसमें वो इलेवन ट्वेल्थ की वो चीज़ें दिखाई कि कोई बच्चा उसी में से सफल हो गया, कोई उसी में से सफल नहीं हो पाया। तो जो सफल नहीं हो पाया तो जो सफल वाले व्यक्ति है उनको भी देखना चाहिए कि जो असफल बच्चे हुए हैं तो उनको भी अपने दायरे में लेना चाहिए, क्योंकि वो भी आपका एक पार्ट थे, क्योंकि वो एकदम से नेगलेक्ट कर देते हैं। क्योंकि जैसे मान लो मैं मैं संदीप भाई को पता है, संदीप भाई हैं, मैं हूँ, जैसे हमारे पास कोई आता है तो हम उसको सुनते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है दोस्तों को उस चीज़ से बाहर निकालने में आपका भी बहुत बड़ा योगदान है और उस चीज़ में डालने का भी आपका भी बहुत बड़ा योगदान है। वो आपसे बात करना चाहता है, आप उसको समय नहीं दे रहे हो, कह रहे हो नहीं मैं बिजी हूँ, मैं बात नहीं करूँगा, तो वो क्या करेगा, वो अपने आप को अकेलापन महसूस करेगा, तो वो डिप्रेशन में जाएगा और डिप्रेशन में जाएगा तो वो नशा करेगा। आप उससे बात करेंगे, उसको कुछ रोज़गार देंगे या कुछ उसकी हेल्प करेंगे तो वो उस चीज़ से निकल के आएगा। तो ऐसी इसमें हमने जो भी हम वेब सीरीज़ भी कर रहे हैं और शॉर्ट्स मूवीज़ बना रहे हैं, तो इसमें हम ये सारी चीज़ आपको दिखाएंगे।
और एक जैसे आपका भी बन रहा है तो उसमें भी हम करेंगे संदीप भाई।
बिल्कुल बिल्कुल भरत जी, हम भी दुआ करेंगे कि आप कामयाबी की तरफ और ज़्यादा बढ़ते चले जाएं, क्योंकि युवाओं को देख के कहीं ना कहीं बहुत अच्छा लगता है। तो इसी के साथ हमारे हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
सबसे पहले तो संदीप भाई आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद और दर्शकों आपका धन्यवाद, क्योंकि आपकी तालियां और आपके लाइक्स जो होते हैं ना वो हमारे लिए एक तरह से अमृत हैं। जब वो मिलते रहेंगे तो हम जीते रहेंगे, क्योंकि यही यही एक कलाकार का गहना है और यही एक कलाकार ने जो कमाया होता है वो होता है। तो इसलिए हमेशा प्यार बना के रखिएगा और हम इसी तरह से उत्तराखंड का, देश का नाम रोशन करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद संदीप भाई।
तो ये थे हमारे साथ भरत शर्मा जो कि युवा हैं और इन्होंने कहा है कि अगर जो स्वस्थ रहोगे तो हम देश को कुछ दे पाएंगे और देश के लिए कुछ कर पाएंगे। तो स्वस्थ रहने के लिए सबसे बताया है कि योग है, आपका मेडिटेशन है, आपकी भक्ति भाव है और सबसे बड़ी बात है सुबह उठ के मॉर्निंग वॉक है। अगर ये सब चीज़ें करोगे और नशे से दूर रहो, क्योंकि अगर जो कहीं ना कहीं आप डिप्रेशन में आते हैं तो अपने माता पिता से बात करिए, अपने मित्रों से बात करिए, अपने दोस्तों से बात करिए। तो भरत जी ने हमें बहुत अच्छी बात बताई है कि, कि एक छोटी सी उम्र में इतना ज्ञान बटोरे हुए और इतनी बड़ी उपलब्धि हासिल कर ली है कि राष्ट्रपति अवार्ड ले लिया है इन्होंने और यहाँ तक कि प्रधानमंत्री से सम्मानित हो चुके। तो ऐसे ही आप भी आगे बढ़िए, थकिए मत, अपना टारगेट, अपना एम बना के रखिए, तभी कामयाबी जरूर मिलेगी। इसी के साथ बने रहिए Rahi news में। अगले अंक में मिलवाते हैं इसी तरीके के खास शख्सों के साथ। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।